जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 21 जून और 22 जून 2021 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए 21 और 22 जून का दिन कैसा रहेगा, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, किस तरह के योग बनेंगे और उनका प्रभाव आपके लिए कैसा होने वाला है। ये दो दिन बेहद खास हैं क्योंकि यहाँ एक ऐसा दिन है जो कि अब अगले एक वर्ष के बाद ही आएगा। तो सब कुछ जानेंगे, आपके जीवन से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में जानेंगे, हर क्षेत्र की बात करेंगे। बस आगे बढ़ने से पहले छोटा सा ही निवेदन है, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो चलिए सबसे पहले हम इन दो दिनों के तिथि नक्षत्रों की बात कर लेते हैं। अब 21 जून का जो दिन है ये सोमवार का दिन है, शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि है। अब एकादशी तिथि निर्जला एकादशी, निर्जला एकादशी का दिन क्यों महत्वपूर्ण है, क्या कार्य कर सकते हैं, ये भी हम जानेंगे। इस दिन स्वाति नक्षत्र रहेगा, शिव नाम का योग बनेगा, चंद्रमा तुला राशि में है, सूर्य मिथुन राशि मृगशिरा नक्षत्र में है। अभिजीत मुहूर्त है इस दिन का सुबह ग्यारह बजकर पचपन मिनट से दोपहर बारह बजकर इक्यावन मिनट तक। अब 22 जून का दिन, तो ये 22 जून का दिन मंगलवार का तो दिन है और शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि है सुबह दस बजकर बाईस मिनट तक। विशाखा नक्षत्र रहेगा, सिद्ध नाम का योग बनेगा। चंद्रमा सुबह को तुला राशि से निकलकर वृश्चिक राशि में आ जाएंगे, जहां केतु विराजमान है तो केतु की युति होगी। सूर्य मिथुन राशि में है लेकिन सुबह को ही ये नक्षत्र परिवर्तन करेंगे, मृग राशि से निकलेंगे और आर्द्रा नक्षत्र में प्रवेश करेंगे। इस दिन त्रिपुष्कर नाम का योग भी बन रहा है। अभिजीत मुहूर्त है इस दिन का सुबह ग्यारह बजकर पचपन मिनट से दोपहर बारह बजकर इक्यावन मिनट तक। तो ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। अब ये जो दो दिन हैं ये बहुत ही विशेष होने वाले हैं। पहली बात तो जो 21 जुलाई का 21 जून का जो दिन है ये निर्जला एकादशी का दिन है और ये एकादशी 24 एकादशियों में सर्वश्रेष्ठ जिसको बोलते हैं, ये वो एकादशी है। ये ऐसी एकादशी है कि इस दिन जो दान पुण्य होते हैं, जो उपाय होते हैं, वो हर उपाय से ऊपर है और ऐसा नहीं कि आप उसको कर नहीं सकते। बस इतना छोटा सा इसका उपाय होता है कि आजीवन उसको आपको उसका फल मिलता है। उसके बारे में भी जानेंगे। पहले राशिफल के बारे में जान लेते हैं कि 21 जून का दिन कैसा होगा। लगन में चंद्रमा बैठे हैं तुला राशि में, तो ये दिन नौकरी करने वाले लोगों के लिए, बिजनेस करने वाले लोगों के लिए नई संभावनाएं लेकर आया है।
नई संभावनाएं बनेंगी आपके जीवन में कुछ अच्छा होने की, कुछ काम के चलने की। दिन आपके लिए बिल्कुल अच्छा रहेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। लाभ के लिए, उन्नति के लिए आपको कुछ ज़्यादा कोशिशें करनी पड़ेंगी, लेकिन जब आप कोशिशें भी करते हैं तो उसके बाद आपको कामयाबी मिलेगी। आप सफल हो सकते हैं, आप सफल हो सकते हैं। देखिए, अगर आप किसी की मदद चाहते हैं काम को करने में और आप हिचकिचा रहे हैं तो हिचकिचाहट छोड़कर सबसे पहले अपने काम को करने की आपको आ, मन में इच्छा होनी चाहिए। तो अपनी किस्मत से, अपने किसी लोगों की मदद से आप अपने कामों को पूरा करें। अपने फ़ायदे की भी चिंता करें। दूसरों को नाराज़ किए बिना चतुराई से काम निकलवाएं। लव पार्टनर पर खर्चा हो सकता है। आपका जीवन साथी, आपका लवर, उन पर गुस्सा ना करें तो अच्छा है। आप अपनी भावनाएं किसी पर ज़बरदस्ती ना थोपें तो आपके लिए अच्छा है, वरना फिर मुश्किलें जो है वो पड़ने लगती हैं। इस राशि के जो बेरोज़गार लोग हैं, अगर वो नौकरी के लिए अप्लाई करते हैं या उन्होंने अप्लाई किया हुआ है तो उनके लिए नौकरी के योग बने हुए हैं। उनकी आर्थिक स्थिति इससे सुधरनी शुरू होगी। सामाजिक समारोह में परिवार के साथ शामिल होना सबके लिए एक बड़ा अच्छा अनुभव रहेगा। अपने प्रिय की बिना वजह की मांग के आगे आपको नहीं झुकना है, इस चीज़ को ध्यान रखें। और तब तक कोई वादा ना करें जब तक आप खुद ही ये ना जानते हो कि उसे आप पूरा कर सकते हैं या नहीं। तो बिना सोचे समझे तो किसी भी चीज़ के लिए हामी ना भरें। गप्पेबाजी से दूर रहें, अफवाहों से दूर रहें और एक दूसरे का ख्याल आप ज़्यादा रखने की कोशिश करें। लव रिलेशन में थोड़ी सी उतार चढ़ाव की स्थिति हो सकती है। पार्टनर से किसी बात को लेकर कनेक्शन नहीं बन पाएगा। पुरानी बातों को छोड़ें, आगे बढ़ें, स्थिति सुधरेगी। विवाहित लोगों को ससुराल पक्ष से कोई अचंभित करने वाली खबर भी मिल सकती है। हाँ, तो कुल मिलाकर देखा जाए तो ये जो दिन है बहुत अच्छा रहेगा। अब बाईस जून का दिन, इसके उपाय हम अभी वीडियो के अंत में जानेंगे। इस उपाय जरूर सुनना, बहुत कारगर साबित होंगे। अब 22 जून का जो दिन है, चंद्रमा ने राशि बदली, आपके द्वितीय भाव में चंद्रमा गए, केतु के साथ बैठे। केतु चंद्रमा को पीड़ित जरूर करता है, लेकिन आपके धन भाव में है, वाणी के भाव में है, धर्म के भाव में है। इसके अलावा इस दिन त्रिपुष्कर योग बना है, बहुत ही उत्तम योग माना जाता है। अब देखिए 21 जून का जो दिन था ये साल का सबसे बड़ा दिन भी है और अभी शनि वक्री है, गुरु भी वक्री हो चुके हैं, दो ग्रह भी वक्री चल रहे हैं जो सबसे बड़े ग्रह माने जाते हैं, दोनों ही वक्री चल रहे हैं। तो काम की गति को मंदा जरूर कर सकते हैं, लेकिन आप अपने काम पर ध्यान देंगे तो स्थितियां जो है वो आपके लिए अनुकूल होती चली जाएंगी। अब इस दिन जो है चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में जा चुके हैं और द्वितीय भाव में चंद्रमा की स्थिति काफ़ी स्ट्रांग रहने वाली है। आप किसी समारोह में शामिल हो सकते हैं, कहीं ऐसी जगह आपको जाने का मौका मिलेगा। अगर आपके अंदर आपको ऐसा लग रहा है कि आप अकेले फील कर रहे हैं खुद को, तो उससे छुटकारा पाने के लिए, निजात पाने के लिए सकारात्मक सोच का सहारा ले सकते हैं। लोगों से बेझिझक बात करें, अकेलेपन आपका दूर हो जाएगा। कोई भी बड़ा फैसला लेने से आप बचें। दोस्तों की मदद से आर्थिक स्थितियां अच्छी हो जाएंगी, समस्याएं हल हो जाएंगी।
और एक चीज़ का ध्यान रखें, देखिए आप अपने पार्टनर के साथ, अपने जीवन साथी के साथ, अगर आपको आदत है मामूली सी बात पर चिल्लाने की, डांटने की, तो आप अपने जीवन साथी को किसी भी मामूली बात पर डांटने की बजाय विनम्रता से समझाएं। एक समझाने के तरीका होता है, उस तरह से आप समझाएं। तो जो कलह होती है वो भी आपके काम में एक बाधा पैदा करती है। व्यापार करते हैं आप तो व्यापार में आप अपनी धीमी गति को देखकर अगर परेशान हैं, मानसिक तनाव हो रहा है, तो उसके लिए तो आप इस एकादशी के दिन उपाय ज़रूर ही करें। माता पिता का आशीर्वाद ज़रूर लें, उससे उनके आशीर्वाद से तो हर दिक्कतें दूर हो जाती हैं, लेकिन एक दिन नहीं, आपको उनका आशीर्वाद लेकर काम करने की आवश्यकता होगी। सेहत आपकी अच्छी रहेगी। रिश्ते को बेहतर बनाने के लिए समझदारी से काम लेंगे। सोशल मीडिया से जुड़ाव बना रहेगा। प्रेमी जीवन, प्रेमी लोगों के लिए ये समय काफ़ी अनुकूल रहेगा। अब आ जाते हैं हम एकादशी के उपाय पे। इस एकादशी का दिन अगर आप व्रत रखते हैं तो निर्जल ये व्रत किया जाता है, बिना अन्न बिना जल ग्रहण किए हुए। इस दिन जल का महत्व बताया गया है। अब आपको इस दिन क्या करना है, आप व्रत रखते हैं तब भी, नहीं करते हैं तब भी, एक उपाय, सिर्फ एक उपाय क्या करना है, मिट्टी का घड़ा लेना है। मिट्टी के घड़े को साफ करें, उसमें पीने का जो पानी होता है उस पानी को भरें और ये घड़ा आप ऐसे व्यक्तियों को दान दें जो उस योग्य है, जिनको उनकी ज़रूरत है। ऐसे लोगों को मिट्टी का घड़ा दान करें। आपकी मर्जी है, एक कर सकते हैं, दस कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन इससे बड़ा दान कुछ नहीं, ना सोना ना चांदी ना हीरा, इससे बड़ा दान कुछ नहीं। ये एक ऐसा दान है जो इस दिन के महत्व को आपको समझा सकता है और इस दिन ये अगर दान आप कर देते हैं, निश्चित रूप से कई गुना लाभ आपको अपने जीवन में आने वाले समय में इसका देखने को मिल सकता है। तो ये एक ऐसा दान है जिसको आप कर सकते हैं, तो कोशिश ज़रूर करें। कोशिश नहीं, आप करें इस उपाय को, इसका लाभ आप देखेंगे। भगवान स्वामी भगवान नारायण और साथ में माँ लक्ष्मी दोनों का आशीर्वाद प्राप्त होगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलें।